दोस्तों, yes bank की बात करें तो यहाँ पे तीन बड़ी ब्रेकिंग न्यूज निकल के आ रही है, जिनको हम एक एक करके डिस्कस करने वाले। yes bank को अपना डूबा हुआ कुछ पैसा मिल चुका है वापस, यानी NPA की रिकवरी हुई है। इसके अलावा yes bank ने यहाँ पे जो वारंट जारी किए थे पहले अपने एफडीआई के माध्यम से जो निवेशक आए थे उनको, उसके बदले में यहाँ पे अब इक्विटी शेयर जारी कर दिया है। तो इस खबर को भी अच्छे से समझेंगे। इसके अलावा एमडी और सीईओ प्रशांत कुमार की तरफ से yes bank को लेकर कुछ बढ़िया अनाउंसमेंट की गई है। उन्होंने आने वाले समय का कुछ विजन यहाँ पे क्लियर किया है। इन सारी बातों को समझेंगे। और वैसे अगर आप देखें तो yes bank को जल्दी ही नया प्रमोटर बिल्कुल मिलेगा, क्योंकि बातचीत बहुत आगे बढ़ चुकी है। बहुत सारे इन्वेस्टर जो यहाँ पे yes bank में स्टेक लेना चाहते हैं और वो प्रमोटर के तौर पर आना चाहते हैं। तो ऐसे में क्या yes bank में ये इन्वेस्टमेंट का बिल्कुल सही मौका है? क्योंकि अगर आप देखें तो 2018 के पहले स्टॉक की प्राइस 400 के आसपास थी, इस समय स्टॉक पच्चीस रुपये के आसपास है, बिल्कुल कौड़ियों के भाव में मिल रहा है। क्या ये आने वाले समय अपनी पुरानी हाई को टच करेगा? जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस समय लगभग ग्यारह साढ़े ग्यारह का टाइम है। बीएसई सेंसेक्स की बात कर लें तो इस समय 74,161 के स्तर पर है, जहां पे 283 पॉइंट की काफ़ी शानदार तेजी है, यानी 0.38% अप पर है बीएसई सेंसेक्स। लेकिन यहाँ पे गौर करने वाली बात है कि ये जो तेजी है ये सिर्फ निफ्टी के ऊपर के इंडेक्स में, बाकी ओवरऑल पूरे बाजार में ज़बरदस्त गिरावट है। तो निफ्टी 50 इस समय देख लो कि 22,516 के स्तर पर पॉइंट वन एट परसेंट की तेजी है, लेकिन निफ्टी नेक्स्ट 50 में पॉइंट सेवन जीरो परसेंट की गिरावट है। निफ्टी 200 में भी देखें तो गिरावट है और ओवरऑल सभी के सभी इंडेक्स में यहाँ पे आपको गिरावट देखने को मिली। सिर्फ एक थोड़ा सा दूसरा ग्रीन देखने को मिलेगा वो निफ्टी मिड कैप 50 है, जहाँ पे पॉइंट जीरो वन परसेंट की मामूली सी तेजी है। ओवरऑल देखें तो सभी के सभी इंडेक्स में आज गिरावट का माहौल बना हुआ है। तो ये बाजार की तेजी सिर्फ ऊपर के इंडेक्स में, बाकी ओवरऑल पूरे बाजार में आज गिरावट का माहौल है और सभी इंडेक्स में प्रॉफिट बुकिंग जबरदस्त हो रही है। इंडिया वीएक्स इस समय ten point seven zero percent up पर है। तो इसका मतलब आप समझ सकते हो कि बाजार के सेंटीमेंट बिगड़े हुए। सिर्फ अगर आप सेंसेक्स को और निफ्टी को देखेंगे तो आपको लगेगा बाजार ग्रीन है, लेकिन ऐसा नहीं है। गिरने वाले शेयर बहुत ज़्यादा है जो बढ़ने वालों के मुकाबले, और इसका नतीजा yes bank में भी देखने को मिल रहा है। तो yes bank के स्टॉक की शुरुआत तो पॉजिटिव हुई 25.20 पर, क्लोजिंग थी फ्राइडे की 24.95 के आसपास, इंट्राडे में 25.25 का हाई बना, लेकिन जैसे कि बाजार में प्रॉफिट बुकिंग का माहौल बनने लगा और ऐसे में स्टॉक ये भी नीचे आया 24.45 के आसपास आए।
लो लेवल पे और इस समय 24.70 के आसपास ट्रेड करा है, वन परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। तो बिल्कुल बाजार में दबाव है और इसका असर देखने को मिला है, लेकिन वॉल्यूम टॉपर बना हुआ है। काफ़ी समय से yes bank नंबर दो पे बना हुआ और आज भी नंबर दो पे ही है, वोडाफोन आइडिया नंबर वन पे है। तो यहाँ पे काफ़ी लोगों के मन में सवाल भी आते हैं बार बार कि आखिर वोडाफोन आइडिया और yes bank ही वॉल्यूम टॉपर क्यों होते हैं। तो इसके पीछे वजह कि जो इक्विटी है बाजार में वो सबसे ज़्यादा वोडाफोन आइडिया की है और नंबर दो पे yes bank है, और इसी वजह से ज़्यादा इक्विटी होने की वजह से यहाँ पे वॉल्यूम ज़्यादा होता है और इसी वजह से ये आगे सबसे रहते हैं। लेकिन आज एक ज़बरदस्त जो माहौल बन रहा है वो है एनएचपीसी लिमिटेड में नंबर तीन पे है और गिरते बाजार में ढाई परसेंट के आसपास की शानदार तेजी हंड्रेड को क्रॉस कर चुका है, यानी यहाँ से एक शानदार तेजी की अब संभावना बनने लगी है। तो ये स्टॉक में कुछ संभावना दिख रही है, इसको जल्दी इसके ऊपर भी आज वीडियो बना लेंगे और देखेंगे आगे की क्या संभावना कहाँ तक जा सकता है। अब यहाँ पे जो बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है, यहाँ पे yes bank को अपना पुराना NPA रिकवर हुआ है। तो यहाँ पे जो एक्सचेंज को जानकारी दी गई है कि उनकी जो जेसी फ्लावर्स को उन्होंने जो 17 दिसंबर 2022 को अपना अड़तालीस हज़ार करोड़ का जो पूरा का पूरा NPA ट्रांसफ़र कर दिया था, उसमें से अब रिकवरी शुरू होने लगी है। तो अब लेटेस्ट इनको 61 करोड़ की रिकवरी हो चुकी है, सिंगल ट्रस्ट के माध्यम से इनको ये रिसिप्ट प्राप्त हुई है। और जो टर्म्स कंडीशन है उसके हिसाब से 15% उनको अपफ्रंट अमाउंट मिला था और बाकी 85% बाकी रखा गया था। और जैसे जैसे रिकवरी हो रही है वो पैसे yes bank को चुकाए जा रहे हैं और हर महीने हम देख रहे हैं कि रिकवरी हो रही है। तो अभी ये लेटेस्ट इकसठ करोड़ इनको ऑल मिल चुका है। तो कुल मिला के yes bank की सेहत में ज़बरदस्त सुधार और जब से जेसी फ्लावर्स को इन्होंने अपनी NPA ट्रांसफ़र किया उसके बाद में रिकवरी की संभावना तेज़ी से बढ़ने लगी है और काफ़ी ज़बरदस्त रिकवरी हो रही है। तो ये लेटेस्ट में इनको और रकम मिल चुकी है और ये बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है एक तरह से देखें तो yes bank के लिए। अब यहाँ पे एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है। yes bank की तरफ से एक्सचेंज को जानकारी दी गई है कि जो एफडीआई के माध्यम से इन्वेस्टमेंट किया गया था yes bank के अंदर, आप देख सकते हो कि जो 10% की होल्डिंग ली गई थी उसको लेकर उस समय वारंट जारी किए गए थे। तो देख सकते हो कि वरवंता होल्डिंग को 13 दिसंबर 2022 को वारंट्स जारी किए गए थे, जिनकी प्राइस थी पर वारंट 14.82 रुपीज, यानी चौदह रुपये बयासी की प्राइस से वारंट जारी किए गए थे। और अब yes bank ने उन वारंट को शेयर में तब्दील कर लिया है, यानी उनको इक्विटी शेयर अलॉटमेंट किए गए। तो यहाँ पे देखो कि करीब 127 करोड़ 98 लाख 80,909 जो वारंट्स थे जो yes bank ने जारी किए गए थे पहले 2022 में, उसको अब दो रुपये जिसकी फेस वैल्यू इक्विटी शेयर में बदल दिया गया है। तो यह अब पूरे के पूरे इक्विटी शेयर में आ चुके हैं। अब वो चाहे तो अपने जो ये शेयर है वो बाज़ार में बेच सकते हैं। जैसे कि आप देख दो कि कार्लाइल ने अपने शेयर बेचे, वैसे वरंटा होल्डिंग भी अपने शेयर बेच सकते हैं। और यहाँ पे गौर करने वाली बात है कि ये इन्वेस्टर है जिन्होंने एफडीआई के माध्यम से डायरेक्ट निवेश किया था, लेकिन जो प्राइस थी वो 14.82 के आसपास थी। अब जो प्राइस है वो पच्चीस रुपये के आसपास है। उस हिसाब से इनको एक शेयर के ऊपर दस रुपये का फ़ायदा हो रहा है और बड़े इन्वेस्टर को काफ़ी कम समय अगर इतना बड़ा फ़ायदा हो तो कोई भी फ़ायदा उठाएगा। तो ये आप समझ सकते हो कि आने वाले समय हो सकता है इनकी तरफ से भी और होल्डिंग बेची जाए।
अब एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है। yes bank के एमडी और सीईओ प्रशांत कुमार की तरफ से बड़ा बयान दिया गया है और प्रशांत कुमार का कहना है कि हम रिटेल लोन पोर्टफोलियो को आने वाले समय कुछ कम करेंगे, यानी जो हमारा इस समय जो रिटेल लोन का पोर्टफोलियो है उसमें जितनी वृद्धि है उससे थोड़ी सी कमी लाने की कोशिश करें। उसके पीछे ये जो लोन ग्रोथ कम करने की जो वजह बताई उन्होंने कि इस समय जो yes bank है अपनी मार्जिन को बढ़ाना चाहते हैं, मार्जिन में वृद्धि करना चाहते हैं और इसीलिए जो रिटेल लोन ग्रोथ है उसको थोड़ा सा कम करके एसएमईज वगैरह को लोन के ऊपर बांटने में फोकस ज़्यादा करेंगे। वैसे बड़े कॉर्पोरेट हाउस को तो yes bank ने लोन बांटना बहुत कम कर लिया, क्योंकि पहले सारा पैसा वहीं से डूबा है, बड़े बड़े कॉर्पोरेट हाउस ने पैसे डुबाए। तो अभी फिलहाल जो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस है उनको लोन बांटने के ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, तो अपनी रणनीति बदली है। रिटेल लोन में यहाँ पे एक तो उनको उतना मार्जिन नहीं मिल पाता और रिकवरी में भी बहुत सारी मैन पावर लगती है और इसीलिए वो चाहते हैं कि कुछ एसएमईज को लोन बांटा जाए जो काफ़ी बड़ी मात्रा में होता है और अच्छा खासा इनको उसमें मार्जिन भी मिलेगा। पर यहाँ पे दूसरे जो प्राइवेट सेक्टर के बैंक है वो रिटेल लोन ज़्यादा बांट रहे हैं। अब यहाँ पे इन्होंने इस रणनीति को बदला है। यहाँ पे देख सकते हो कि प्रशांत कुमार की तरफ से कहा गया कि जो कोर कैपिटल है बैंक की वो इम्प्रूव हुई है और उसके पीछे वजह कि एडवेंट और कार्लाइल को जो वारंट जारी किए गए थे उसको शेयर में बदला गया इक्विटी में, और ऐसे में यहाँ पे वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है। अब यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात है कि yes bank को बहुत जल्द प्रमोटर मिल जाएगा। आरबीआई की तरफ से भी इसको परमिशन दे दी गई है और एसबीआई अपनी जो 25% के आसपास के स्टेक है उसको वो बेचना चाहते हैं और उन्होंने दस रुपये के आसपास इसमें निवेश किया हुआ है। आप देख सकते हो 2020 में उनको तो बहुत ही ज़बरदस्त प्रॉफिट भी हो रहा है। दूसरी बैंक भी इंटरेस्टेड है और जो सबसे बड़े इसके लिए जो प्लस पॉइंट है कि जो विश्व के जो बड़े बड़े बैंक है, चाहे वो अबू धाबी फर्स्ट बैंक हो यानी एफ ए बी हो या फिर दुबई की बैंक के अलावा जो जापान की मिज़ो बैंक हो, इसमें इंटरेस्ट ले रहे हैं, वो यहाँ पे हिस्सेदारी लेना चाहते हैं, जिससे आप समझ सकते हो कि सेहत सुधर सकती है आने वाले समय ज़बरदस्त और इसकी प्राइस भी कई गुना बढ़ सकती है जब इसको एक बड़ा प्राइवेट प्लेयर जो बैंक को टेक ओवर करेगा। अब इस बार रिजल्ट भी बहुत ही बेहतर रहा है। आप देख सकते हो इसको जो टोटल इनकम है इस बार क्वार्टर फोर में nine thousand ninety nine point six zero crore के आसपास है। पिछले क्वार्टर में ये eight thousand two hundred forty three point four six crore के आसपास है। काफ़ी अच्छी टोटल इनकम में वृद्धि हुई है। टी आई ग्रोथ इस बार ten point three nine percent positive रहा है। पिछले क्वार्टर में ये three point two nine percent positive था, तो उसमें टी आई ग्रोथ में भी ज़बरदस्त वृद्धि है। अब इस बार जो प्रोविजन रखा गया वो four hundred sixty four point nine one crore के आसपास रखा गया। पिछले क्वार्टर में ये five hundred fifty five point seven four crore के आसपास था, तो प्रोविजन भी कम किया गया। तो प्रोविजन कम रखने का मतलब यह है कि बैंक की चिंताएं कम हुई है। इसके अलावा जो प्रोविजन के क्वार्टर्स के तो वो देखें तो sixteen point three four percent down हुआ इस बार प्रोविजन, पिछली बार nine point nine two percent up हुआ था। अब यहाँ पे बैंक का पीएटी देखें नहीं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स तो four hundred sixty seven टू नाइन करोड़ के आसपास था। पिछले क्वार्टर में two hundred forty two point five nine crore के आसपास था, तो ज़बरदस्त बढ़ा है। पीएटी ग्रोथ देखें तो 92.63% की वृद्धि दिखा रहा है। पिछले क्वार्टर में मात्र 6.10% की ही वृद्धि थी। ग्रॉस NPA 1.70 के आसपास आ गया, जो पिछले आप देखें क्वार्टर में 2% के आसपास था। इसके अलावा नेट NPA 0.60% हो चुका है, जो पिछले क्वार्टर में 0.90% के आसपास था। नेट प्रॉफिट मार्जिन 5.14% रहा है, पिछले क्वार्टर में ये 2.94% था। और ईपीएस इस बार 0.16 तक पहुंच चुका है, जो पिछले क्वार्टर में 0.08 के आसपास है, यानी ईपीएस लगभग डबल हो चुका है। तो ये आंकड़े बहुत ज़्यादा उत्साहवर्धक है, सेहत में ज़बरदस्त सुधार हुआ है। तो भले ही ब्रोकरेज हाउस कुछ भी कहे, आपको ये ध्यान रखना है कि yes bank ने अपनी फाइनेंशियल सेहत को सुधार लिया है और जिस से जो एक्टिविटीज एक के बाद एक बढ़ रही है, ये स्टॉक मल्टी बैगर बनने की तरफ आगे बढ़ रहा है। तो ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है कि yes bank में खरीदारी की जाए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर्स वाले ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.